कि अज़ी भक्त जनों को सप्रेम नुमन अक्तों आज एक बहुत महत्पुर्ण विशे पर चर्चा करने जा रहा हूँ और यह विशे है विशे तो राजनितिक है लेकिन इसका धार्मिक, समाजिक, खार्थिक, वग्यानिक हर चीज का पहलू हूँ आप सभी लोग जान रहे हैं कि विश्व में अबुद्पुर्ग घटना एक घटी है जो अफगानिस्तान में तालिबान का सासना गया है वैसे तो अगर इसलाम का इतिहास देखा जाया तो यह उनकी विचार धारा क्या अंडरोफी है उनकी जो विचार धारा रही है कि जो गैर मुसलिम हैं उनके साथ सकती से पेस आया जाया उनके पर जैति की जाया उन्हें मारा पीटा जाया उनका समभीक बलतकार हो समभीक कतलयाम हो आगजनी हो उनका जबरन धर्म परिवत्तन कराया जाया और उनके विचारों से मिलते जुलते जो अन्य विचार वाले हैं जो मुस्लिम ही क्यों ना हो उनको भी मारा जाया और उनके साथ भी सकती से पेश आया जाया यह इसलाम का मूल विचार है वहाँ पर राजनितिक सकता इसलाम को फैलाने के लिए दी गई है यही कुरान का निर्देश है यही जब तक मुहम्मद जिंदा रहे उनने यही किया यही उनकी तरफ से निर्देश था सबको कि यही सभी को करना है तो यह जो घटना घटी है यह कोई अचंबे वाली घटना यहीं एसीलिया सब्गहार के हाज़ुँदं नारास गई जरूर है कि यह सब वे देश है या जो सब्धेश होने का सवांग कर रहे हैं उनन्हें अब कीमत चुकाने होगो उनके सामने भी करे हैं। इनसे समज़ोता कर ले या इनसे युद्ध के लिए तयार है। के युद्ध को ज़िए युद्धुब्ध करें, लड़े जाएंगे। स्माजी ग्रुप से भी लड़े जाएंगे। बहुत दिख्रूप से भी लड़े जाएंगे, कई तरीके से लड़े जाएंगे, लेकिन हर तरफ का जो परिणाम है, हर तरफ के युध्ध जो आप लडएंगे, उसका अंतिम परिणाम तो military का जो भृतिक युध्ध होता है, वही होता है। उस युद्ध में ही जो जीतता है वही जवास्ता में जीतता है बाकी युद्ध तो खैर दबाब बनाने के लिए होते हैं और आपको मिलिटरेली कमजोर करने के लिए होते हैं जैन रूप से अंतिम जीत जो है वह सैनिक ताकत ही फ्रसला करती है मिलिटरी के ताकत फ्रसला करती है उसके सपोर्ट में चाहे जो भी अर्थ व्योस्था आए या कोई भी व्योस्था आजाए तो यह जो वैचारिक युद्ध जो मुहमन ने छेड़ा था उस युद्ध का और उस विचार धारा का यह हम प्रस्पुडन देख रहे हैं इससे होगा कुछ नहीं बस इसलाम की बरवादी होगी अंतता इसलाम हासिये पर जाएगा और मिलिटरी और हतियार तुबे जुटाएंगे इधर उधर से आर्थ व्योस्था चिन भिन हो जाएगी तो उससे किस बरवाद हो जाएगा काफी पिछड़ जाएगा जितने मुस्लिम देश हैं सभी इसलिए पिछड़ रहे हैं क्योंकि कुरान को मानने वाले कभी वैग्यानिक दिश्टिकॉन से आगे नहीं जा सकते क्योंकि वहाँ पर विग्यान विरोधी बाते हैं सब और उसको मानने के लिए वह मजबूर किया जाता है नहीं मानने वाले को मारा पीटा जाता है तो इस लिहास से अगर हम देखेंगे तो पाएंगे कि जो इन बातों को सक्की से लागू करने के लिए तयार है उन्हीं को इसलाम समर्थन देता है वहाँ आतंकवादी जो है एक हीरो है मन की आलोचना करने वाले मुसलिम भी नहीं होंगे खुले मंच से कोई मुसलिम राष्ट आलोचना भी नहीं करेगा ना आज तक कभी किया है किसी भी आतंकवादी संगठन का नागे कभी करेंगे क्योंकि इसकार्थ हो जाएगा कि सबसे पहले जिहाद उन्हीं के खिलाप जाहिर सी बात है कि भी आलोचना नहीं करेंगे बलकि समर्थन देंगे वहाँ पर उनको हीरो बनाए जाएगा परंतो यह हीरो जो है यह भोड़े और तरवार भाले का जमाना नहीं है अधिक से भी बैतर तक्नोलोजी होनी चाहिए उनका जमाना है तो आने वाले समय में देखेंगे कि इनकी जो है बहुत बुरिगती होगी और जो सब्वे समाज है जो अपने को सब्वे काता है उन्हें एक जूट होना ही पड़ेगा उनके खिलाप में और लड़ाई लड़ने ही पड़ेगी अफगानिस्तान एक असाथ देश रहा है जो आर्थिग्रुप से बहुत संपन्न कभी नहीं रहा है वहां संसाधन बहुत नहीं है इसलिए कोई देश बहुत लंबे समय तक वहां कभजा करने की नियत से गया भी नहीं रहा भी नहीं सकता क्योंकि वहां पर जो लागत वो उससे कम रिटार्ण पाएगा तो जाहिद सी बात है ज्यादा लंबे समय तक नहीं था सकता उसे वहां भाग नहीं पड़ेगा तो अमेरिका भी वहां से भागा 20 बरस बाद इसके पले रूस भी था भी भाग गया कुछ-कुछ समय तक अंग्रेजों ने भी सासन किया मारणा रंजित सिंग थे उन्होंने भी कुछ समय तक सासन किया था लेकिन वहां कोई सफल नहीं हो पाया क्योंकि वहां की धर्ती उतना उत्पादम नहीं करती है कि आपकी जो लागत लगेगी वहां सासन करने में वह प अच्छा है और अन्य देशों के लिए यह है कि वे अपना चेहरा बचा करके ही और उनसके साथ एक संबंद मना करके ही करें और सारे मिल करके आकरमन करें उस पर तालिबान को तोड़ें जैसे भी तोड़ना चाहते हैं अ कि अफगानिस्तान के लो जो सब भी होना चाहते हैं जो विग्ञान के राथ पर चलना चाहते हैं जो सत्य और न्याई के राभ पर चलना चाहते हैं उनके लिए मौका हूँ और जो धुष्छता परbabyлан उन्हें दढ़ने मिले यही न्याय की ब्राउस्था जब तक जारी रहेगी तब तक देश उसामती से रहेगा अन्य था इसका स्पिल अबार आएगा और सारे आतंगवादी वहाँ पनाह लेंगे और वहाँ किस-किस तरह से दूसरे देशों को दिश्टर्प किया जाए उसकी योजना बनेगी और एक राज दूसरे राज़ के खिलाप में उनका पुरियोग करेगा तो आतंगवादीयों को अब तक देश नहीं मिला था अब देश मिल गया है तो यहां वह संतुश्टयों कर नए बैठेंगे वह चाहेंगे कि ऐसी भुमी और जहां मिल सके ऐसा ही माहल जहां और मिल सके वहां फले फूल है जाएर सी बात है कि ऐसा माहल उन्हें पाकिस्तान में मिलेगा तो उनका अगला टार्गट पाकिस्तान हो सकता है यैं पाकिस्तान के बंगल में फिवों पोतों के ब्गल दहाई है तो इस पर बहुतों की नजर है शिनी की जिल् bound में भारत काु हिस्सा रहा भारत भी उसे लेना चाहता है और अफगानिस्तान भी देना चाहेगा तो इस तरीके से अपियों के लिए भी युद्ध हो सकता है और पाकिस्तान में भी तालिबान अपना मकड़ जाल फ्ला सकता है वहां भी इसी तरज पर लड़ाई हो सकती है इसके बाद वह भारत के और भी रुख करेगा इरान के और भी रुख कर सकता है वो किसी पी तरफ रुख कर सकता है भारत के और रुख करेगा तो भारत को डिश्टब करेगा आतंगवादी गती विदी यहां के कई राज्यों में फैलाएगा और जो जो राज्यतिक पाटियां भारत में मुस्लिम वोटों पर निद्भर हैं वे तालीबानी स्टाइल में ही काम करना सुल कर देंगगग और यहां के उस तरह से गुंड़े टाइप के जो एलिमेंट है मुस्लिम उनको छूड़ देने की कोशिश होगी और यह गुंड़े अत्यचार करेंगे तो यह भारत में आने वाले समय में बहुत मुसीबत का कारण बनेगा इसके अलावा विश्यों के आने देशों में भी यही काम होंगे तो जो लब जिहाद है लेंड जिहाद है त्मा बूरे विश्यों में अब विश्यों को कैसे निपटना है उससे यह विश्यों को सोचना पड़ेगा अन्य था तालिबान जैसे और भी कई संगठन से हमास हैं और भी हैं इसलिए है कि कोई भी मुल्क जो इसलामिक मुल्क है वह इनके खिलाप में नहीं बोल रहा है और मानवाधिकार की बात भी करते हैं जहां मुस्लिम को प्रतरित के जाता है लेकिन जहां पर वैसे मुस्लिम जो प्रगतिवादी हैं उनके प्रत्याचार होता है मुस्लिमों के ही द्वारा जो की कट्रवादी हैं वहां पर उनका मानवादिकार कहनन नहीं होता है वहां वे उसकी बात नहीं करते हैं या जब मुस्लिम गैर मुस्लिम अपरत्या चाल करते हैं वहां में बहुत का बात नहीं करते हैं यह उनकी परंप्रा रही है यह सोच रही है और अगे बढ़ने का तरीका रहा है अपने अबादी को बढ़ाने का अपने सत्रियों के खिलाफ सक्की भरतने का या उनकी सुरू से परंप्रा रही है या उन्हें निर्देश दिया जाता है लगातात सुरू से पढ़ाया जाता है रोज पढ़ाया जाता है इसकुलों में पढ़ाया जाता है मदस्य पढ़ाया जाता है उनके गरंथों में दिखा है हदीशों में इस अब सा उनके खिलाब शक्ति से पेश हाओ उन्हें मार दो पीट दो लूट लो इस तरह की बातें कुरान में भी बताई गई हैं तो जाहिर सी बात है कुरान को मानने वाले तो इन रास्तों पर ही चालेंगे आप देख रहे होंगे तालिबान जो लड़ाके हैं उनके ड्रेस को आप देखिए वे पूराने उसी जमाने के मालूम पढ़ेंगे आपको वैसी दाड़ी वैसे टर्वन वैसे ही कुर्ता पजामा उसी तरह से पहना हुआ सब कुछ उनका मुझतर आँखों में सुरुमा लगा कर उसी तरह से धीले डाले वस्त और दया नहीं धैना नोकृष नहीं करने देना इस तरह की बाते पर कर सकते हैं कि प्यक्तिकत कर सकते हैं ब। संगतनात्म कर सकते हैं, संगतनात्म करें, जो राष्ट के रूप में कर सकते हैं, राष्ट के रूप में करते हैं, इसका अर्थिया हो जाएगा, कि आने वारे समय में, उनको बल ही मिलने वाला है, तालिबान जैसी सकतियों को, तो आने वारे समय में, जो युद्ध होगा, व तो धर्ब के नाम पर ही उढ़ा। विचाज़ा त्विचाज़्ञ के नाम पर उढ़ा। तो कटरपन से इसलामी विचाज़ान जो है उसके खिलाब मैं प्रगतेवाधी मैं सोच के लोग हैं उनका और यह एक बहुत बड़ा परिवर्तन होगा और यहां जो बीज है तालिबान में बोधी है अधिवा पाकिस्तान में कब जा कर लेता है तो उसके हाथ में परमणू बम भी लग जाएंगे एरफोर्स भी लग जाएगी और नेवी भी उसके हाथ में होगे जिस तरह से कमिस्ट पार्टी कई देसों में फ्यली है उसी तरह से तालिबान भी कई देसों में फ्यलना चाहेगा और कुरान का इस्टैल भी ही है हदिश का इस्टैल भी ही है चुनिवी सरकार का वहां कोई बहुत मतलब नहीं होता है वहां सिर्फ इस्लामी स्थकार का मतलब होता है और इस्लामी स्थकार का मतलब है जो सरीया कानूं के थाथ चले और बहुत सक्ति से चले और वहां जो सजा आया हो वो सरीया कानूं के थाथ हो तो जमाने को आगे नहीं ले जाने देने की उनकी जिद है, जब कि सच्चाही आई है कि जमाना तो आगे ही जाएगा, चाही जैसे भी जाएगा, उनकी यह जिद है कि उनको हम पिछे ले जाएंगे मुहम्मत की जमाने में, तो ऐसा संभव तो नहीं होगा, लेकिन इस कोशिस से द्ध्रन्स बहुत बड़ा होग नरसंगार बहुत ज़्यदा होगी, तो अब इस परिप्रेक्ष में, तालिबान तो एक बहाना है, असली चीज तो कुरान और हदिशी है, तो जब तक इन में बदलाव नहीं होगा, जब तक इन विचाधारा के खिलात में लोग खड़े नहीं होगे, जब तक इनकी पूल- नर्टनों से छुटका रहा कि कोई गुंजाइस नहीं हो, यह सब को अची तर समझ लेना चाहिए, और जो छोटे-छोटे अपने शुद्र हित साधने में लगे हैं, उन्हें आज जिन तो कल, अपने उनी साधनों, छोटे-छोटे जो साधन विचा रहे हैं, कि हम बढ़ ज जाएगा, आज जो भारती बैपारी जिन लोग अने अफगानेतार में पैसे लगाये थे, करोनों रुपिये दूब गए उनके, तो जो थोड़े बहुत लाग कमाये थे तो दूब गए, अब वे बैटके रो रहे होंगे, इस तरह से जितने भी जो पैसे लगाये थे, वे स को समझना पड़ेगा, कि वहाँ इसलामिक लाँ है, और इसलामिक लाँ के थाथ, जो गैर मुस्लिम हैं, उनके संपत्ति कभी भी जब दिया सकती है, वो उनकी ही संपत्ति है, अल्ला ने उनको उन्हीं के लिए दिया, ऐसा विर्मान कर चलते हैं, तो जो इन्वेश्टर है उन्हें इस बात को समझना पड़ेगा, अमेरिका ने खर्बों डालो खर्च किये वहाँ पर उतने समय में, आखिर उसको क्या मिला, कुछ भी नहीं मिला, अंतों भागना भी पड़ा, प्रुस्वाई भी हुई, हर जगा जो है, बेजज़त भी हो रहा है, तो ऐसी जगा ट आप पैसे लगाएंगे, तो आपके पैसे डूब जाने है चाहे रस्या के अचाहे अमेल काझी तो भारत सरकार ने जो वहँद है अच्छोड सब्सों करेंगे, था उसका उध काई समझा करेंगे गाइज करेंगे, तालिवान भारत के साथ ब्लैक मिल करेगा, वह भारत से यह नहीं मानने पर वो करेगा भी और मानने पर भी वह करता रहेगा बितर से बितर नहीं मानने पर खुल्याम करेगा और मान लेने पर बितर बितर करेगा यानि वह करेगा ही करेगा यह आपको मान के चलना हुआ क्यों कि वह ही निर्देश है कुरान का तो किसी बितरा के डिल कि अवे अफगानिस्तान में ओतों की रड़कियों की लिस्ट मांग रहे हैं जो विद्वा हो गई है उनके साथ आप गैंग रेप यसी बातें होंगी कितना जुल्मों सितम होगा कोई आवाद में उठाएगा कोई कुछ नहीं बोलेगा तो इस तरह की बातें अन्य देशों म के सान हंगे और ंंका सिधा सीधी एक ही सिधानत होता है माय-टी राइट सधिया वही से है तो इस सिधान पर ही करता है और सकतम से तरीके से निरलच तरिके से करता है तो क्र शाविएसे योग तो लुका प्यदा बी की तो पयदागी कियी तो चाहिं शिदत से कुरेंगे और उनको ट्रेनिक प्रोच कि नहीं पाकिस्तान ने किया लेकिन ऐसी बात नहीं है यह हर मुस्लिन का फर्ज है कि उसको मदद करें आप अधी कुरान पढ़ेंगा तो वहां पर मिलेगा तो कुछ लोग सोच दें नहीं कि पाकिस्तान ऐसा दोसी है क्या बंगला देश से असा नहीं करेंगा क्या मलेसिया क्या इंडोलेसिया क्या इरान एराक नहीं करेंगे क्रन कि रोगर सबीक्र जो भी मुस्लिम इस न तालिबानियों को और यहां पर विफ्याल आएंगे इस बात को अच्छी तरह से समझ देना चाहिए और इसी लाइट में भारत को इन सब तत्यों के अधार पर भारत को यूजना बनानी पड़ेगी और विश्व को यूजना बनानी पड़ेगी हाँ अब तक इनका हुए बहु कि के इस मुसलमानों से प्रापड़ रहा था जिरा पएग्या पश्वारी ठविप अरुद है अब राश्ट के रोप में आधंग वार्द सामने आ रहा रहा था है और पाकिस्तान सपंड करता था बहुतर से यह एक कि आधंकवादी राष्ट के रूप में खुले आम आएगा अफवायस्तान और तिर कईयों के प्रेड़ करेगा कई राष्टों के प्रेड़ करेगा कि ऐसा ही वह भी हो जाए तो इसका अंतिन परणा सिर्फ और सिर्फ भाणा अभियुद्ध होगा कि या डराने के लिए नहीं है बलकि या आपको सच्चा ही बताने के लिए है कि जब तक कुरान रहेगा अब तक यह रहेगा क्योंकि इन सब का जो आधार है हुआ गरंथ है ना कि तालिवान अपने आपको तो आज इतना है ओव